हेलो दोस्तों, आज हम एक ऐसी Simple सी gk trick बताने जा रहे हैं जिससे कि आपको आसानी से संसद के संयुक्त अधिवेशन के बारे में जानकारी होगी कि किन किन मामलों में संयुक्त अधिवेशन हुआ और कब हुआ है। ठीक है, तो इनसे इससे पहले हम आपको ये ट्रिक बताएं, उससे पहले आपको हम बताते हैं कि संयुक्त अधिवेशन आखिर होता क्या है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और स्टार्ट करने से पहले आपसे मैं यही रिक्वेस्ट करूंगा कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर भी कीजिए। तो चलिए, तो देखिए सबसे पहले हम आपको बताते हैं कि संयुक्त अधिवेशन आखिर होता क्या है। संविधान के अनुच्छेद 108, संविधान के अनुच्छेद 108 के अनुसार यदि किसी विषय पर दोनों सदनों में गतिरोध उत्पन्न हो जाता है तो राष्ट्रपति द्वारा सदनों का संयुक्त अधिवेशन बुलाने का प्रावधान है। मोटा मोटा समझिए, सबसे पहले तो आपको याद रखना है कि अनुच्छेद 108, ठीक ना, अनुच्छेद 108 याद रखना। क्वेश्चन पूछा जाता है कि संसद का किस अनुच्छेद के अनुसार संसद के संयुक्त अधिवेशन बुलाया जाता है, तो अनुच्छेद 108 के अनुसार। ये कब बुलाया जाता है? जब राज्यसभा और लोकसभा, संसद के दोनों सदनों यानी कि लोकसभा और राज्यसभा में गतिरोध उत्पन्न हो जाए या किसी बात को लेकर के विरोध उत्पन्न हो जाए, तो ऐसी स्थिति में समस्या सुलझाने के लिए राष्ट्रपति क्या करता है? संयुक्त अधिवेशन बुलाता है। ठीक है, और संविधान के अनुच्छेद 118, अनुच्छेद 118 के अनुसार संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता जो है लोकसभा स्पीकर यानी कि अध्यक्ष द्वारा की जाती है। अनुच्छेद 118 के अनुसार संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता जो है लोकसभा स्पीकर यानी लोकसभा अध्यक्ष के द्वारा की जाती है। लेकिन यदि लोकसभा अध्यक्ष अनुपस्थित रहता है तो लोकसभा उपाध्यक्ष इसकी अध्यक्षता करता है। किसकी? संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता कौन करेगा? जब लोकसभा अध्यक्ष नहीं रहेगा तो उपाध्यक्ष करेगा, और जब उपाध्यक्ष भी नहीं होगा तो राज्यसभा का सभापति इसकी अध्यक्षता करता है। कौन? राज्यसभा का उपसभापति, याद रखेंगे, राज्यसभा का उपसभापति। और सभा, राज्यसभा का सभापति जो होता है वो क्यों नहीं करता है? क्योंकि वो किसी भी सदन का सदस्य नहीं होता है, वो तो केवल उपराष्ट्रपति होता है जो, वही तो वहाँ पर सभापति बनता है राज्यसभा में, राज्यसभा में। इसलिए जो सभापति है राज्यसभा का वो संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता नहीं कर सकता है। ठीक है, तो कौन करेगा संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता? अनुच्छेद 118 के अनुसार या तो लोकसभा अध्यक्ष करेगा, लोकसभा अध्यक्ष नहीं है तो कौन करेगा? उपाध्यक्ष करेगा। और लोकसभा अध्यक्ष और उपाध्यक्ष दोनों नहीं है तो इस स्थिति में राज्यसभा का सभापति इसकी अध्यक्षता करता है। ठीक है, तो ये थी मोटी मोटी इसकी जानकारी जो कि आपको जानना आवश्यक है। अब आगे आपको बताते हैं कि संयुक्त अधिवेशन जो है कब कब बुलाए गए हैं। तो संयुक्त अधिवेशन कब कब बुलाए गए हैं? सबसे पहले ये बुलाया गया है 1961 में। कब बुलाया गया है? 1961 में। 1961 में दहेज प्रतिबंध विधेयक के लिए, दहेज प्रतिबंध विधेयक के लिए पंडित जवाहरलाल नेहरू के समय में बुलाया गया है पहला संयुक्त अधिवेशन। अभी तक हमारे देश में तीन बार संयुक्त अधिवेशन बुलाए जा चुके हैं। कितनी बार? तीन बार, ठीक है, याद रखेंगे, तीन बार बुलाए जा चुके हैं, जिसमें पहला 1961 में दहेज प्रतिबंध विधेयक के लिए और दूसरा जो है 1978 में बुलाया गया था। 1978 में बैंकिंग सेवा आयोग विधेयक के लिए। किसके लिए? बैंकिंग सेवा आयोग विधेयक के लिए 1978 में बुलाया गया था। ये मोरारजी देसाई की सरकार में बुलाया गया था, ठीक है, ये दोनों हो गए। और तीसरा जो है सन 2002 में बुलाया गया था। तीसरा दो है 2002 में आतंकवाद निवारक विधेयक के लिए। इसको आतंकवाद निवारक विधेयक को पोटा बोला जाता है, ठीक, पोटा। ये अटल बिहारी वाजपेयी के समय में सन 2002 में बुलाया गया था। तो चलिए हम आपको gk trick बताएंगे जिससे आप इन तीनों को आसानी से याद रखेंगे कि तीनों के मतलब किस किस चीज़ के लिए संयुक्त अधिवेशन बुलाए जा चुके हैं हमारे देश में। तो देखिए एक Simple सा ट्रिक है, दहेज बैंक में पिटा। क्या है? दहेज बैंक में पिटा। अब इसका मतलब क्या है दहेज बैंक में पिटा? आप सबसे पहले ये सेंटेंस याद रखेंगे कि दहेज बैंक में पिटा, ठीक, और आपको कुछ नहीं याद रखना, इतना याद रखना है दहेज बैंक में पिटा। अब इसको हम एक्सप्लेन करते हैं कि आखिर ये है क्या। देखिए दहेज का मतलब हुआ दहेज विरोधी अधिनियम। सन आपको याद रखना है 1961। दहेज का मतलब क्या हुआ? दहेज विरोधी अधिनियम। दूसरा है बैंक, दहेज बैंक, बैंक मतलब बैंकिंग सेवा से संबंधित है 1978 में। और अगला है पिटा, पिटा का मतलब याद रखेंगे पोटा, पिटा का मतलब क्या? पोटा। आतंकवाद विरोधी विधेयक सन 2002 में हुआ था, ठीक है। तो ये तीन ट्रिक थी, मुझे उम्मीद है कि आपको ये तीनों संयुक्त अधिवेशन याद रख पाएंगे आसानी से, ठीक है। ऐसे ही ट्रिक पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर कीजिए। तो हम फिर मिलेंगे किसी अगले वीडियो में इसी तरह की अच्छी सी ट्रिक के साथ। तब तब तक जुड़े रहिए हमारे साथ। नमस्कार।